नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं मशीन डिज़ाइन और थ्योरी ऑफ मशीन का एक common topic flywheel. Flywheel दोस्तों आपने अवश्य ही देखा होगा, जो इंजन होते हैं डीजल सेट वाले, उसके इंजन के ऊपर, और जो आटा चक्की होती है दोस्तों वहाँ पे देखा होगा, या फिर आपने गन्ना, गन्ने का जूस निकालने वाली मशीन में भी जो एक पहिए जैसा होता है दोस्तों, उसी को फ्लाईव्हील कहते हैं। आखिर करता क्या है फ्लाईव्हील दोस्तों? घूमता है वो दोस्तों, और वो जब घूमता है तो उसके अंदर एनर्जी स्टोर रहती है, और वो रुकता है तो उसी एनर्जी को रिलीज कर देता है। डेल्टा ई इक्वल टू एक बटा दो I omega two square minus omega one square, दो स्पीड पे घूमता है तो दोस्तों वेरिएशन ऑफ स्पीड। इसको दोस्तों हम लिख सकते हैं A square minus B square से A plus B A minus B. तो दोस्तों इस दो को अगर मैं यहाँ ले जाऊँ omega two plus omega one के नीचे, तो ये क्या है दोस्तों, दो स्पीडों का मीन है, तो इसको कहा जाता है मीन स्पीड, ओमेगा मीन। तो हमारा बन गया I omega two minus omega one upon omega mean. और अगर दोस्तों इस omega two minus omega one जो फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड है, इसको अगर मैं ओमेगा मीन से भाग दे दूं तो ये ओमेगा मीन स्क्वायर ऊपर हो जाएगा, और इस omega two minus omega one upon omega mean को कहा जाता है जो फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड था, और इसको हमने ओमेगा मीन से भाग दिया तो ये बन गया coefficient, coefficient of fluctuation of speed बन गया, कोफिशिएंट बन गया दोस्तों ओमेगा मीन से भाग करने के बाद ये, और हमारा फॉर्मूला बन गया I moment of inertia, mass moment of inertia है दोस्तों ये, सी एस ओमेगा मीन का स्क्वायर। ये हमारा क्वेश्चन है दोस्तों। दो स्पीड दे रखी है आई स्पीड का। The speed of an engine varies from 210 radian per second to 190 radian per second during the cycle. तो ओमेगा मीन क्या आ गया दोस्तों, omega one plus omega two upon two, तो चार सौ बटे दो, दो सौ रेडियन पर सेकेंड। और coefficient of fluctuation of speed क्या आ जाएगा, omega two minus omega one fluctuation of speed upon omega mean. Omega mean हमने निकाल लिया है दोस्तों, दो सौ दस में से एक सौ नब्बे गया, ओमेगा मीन हमारा दो सौ, जीरो पॉइंट जीरो वन, ये है coefficient of fluctuation of speed. और इसको अगर हम परसेंटेज में कहें तो एक परसेंट दोस्तों, एक परसेंट है ये। और अगर इस फॉर्मूले में रखें दोस्तों हम, हमें एनर्जी दे रखी है, चेंज एनर्जी 400 न्यूटन मीटर यानी 400 joule equal to I into में coefficient of fluctuation of speed जो हमने निकाला 0.01, और ओमेगा मीन का स्क्वायर यानी 200 का स्क्वायर, तो यहाँ से हमारा आई आ गया 0.1 के जी मीटर स्क्वायर। ये दोस्तों हमारा, हमारा moment of inertia, mass moment of inertia. और मान लीजिए अगर ये है, एम एल स्क्वायर या एम आर स्क्वायर, तो मास से डिवाइड करके हम रेडियस निकाल सकते हैं कि किस रेडियस पे हमें रखना है, हमारा फ्लाई व्हील कितने रेडियस का होगा। धन्यवाद दोस्तों।